हेलो फ्रेंड्स, आप सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं Dr. Arpana और मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips. साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में भी, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे डायबिटीज़ के बारे में। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूं, आप लोगों से कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या जब भी मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप लोग भी मुझे ज्वाइन कर सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक डायबिटीज़। तो सबसे पहले समझते हैं डायबिटीज़, इसका क्या मतलब है। तो डायबिटीज़ में आपके बॉडी में जो शुगर की मात्रा है वो परसिस्टेंटली बढ़ी हुई रहती है, यानी कि हाइपरग्लाइसीमिया, आपके ब्लड में शुगर बढ़ी हुई रहती है। तो ऐसा क्यों होता है? तो देखिए, हम लोग जो भी खाना खाते हैं, हम लोग जैसे ग्लूकोज हम ले रहे हैं, खाना हम खा रहे हैं, तो उसको ब्रेक डाउन करने में हमें इंसुलिन की आवश्यकता होती है। जो शुगर हमारे ब्लड स्ट्रीम में आता है उसको ब्रेक डाउन करके एनर्जी हमें मिले, तो उस ब्रेक डाउन के लिए हमें इंसुलिन की ज़रूरत होती है और इंसुलिन हमें मिलता है पैनक्रियाज से। तो अगर इंसुलिन आपके बॉडी में नहीं मिल रहा है, पैनक्रियाज ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, बॉडी इंसुलिन को ठीक से रिएक्ट नहीं कर पा रहा है, तो इन सब कारणों की वजह से डायबिटीज़ हो सकता है। तो डायबिटीज़ मेनली दो तरह के होते हैं, type 1 diabetes जो कि इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ और टाइप 2 यानी कि नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़। एक और तरह का डायबिटीज़ होता है जिसे हम कहते हैं gestational diabetes, यानी प्रेगनेंसी के टाइम जो डायबिटीज़ हो जाता है। तो चलिए सबके बारे में अब समझते हैं कि क्या ये अलग अलग टाइप्स हैं डायबिटीज़ के। जो सबसे पहला है हमारा इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़। तो इसमें क्या होता है कि ये मेनली यंग लोगों में ये पाया जाता है और इसमें जो आपका पैनक्रियाज है, पैनक्रियाज के जो सेल्स हैं ये काम नहीं कर रहे हैं और इंसुलिन बन नहीं रहा है या एकदम कम इंसुलिन बन रहा है, तो ऐसे कंडीशन में type 1 diabetes हो जाता है। और जो type 1 diabetes है वो करीब करीब 9 to 10% of all the diabetes cases में जो type 1 diabetes है वो करीब 9 to 10% होते हैं। यानी कि इसका कारण क्या है, तो पैनक्रियाज क्यों नहीं काम कर रहे हैं, पैनक्रियाज के सेल्स क्यों नहीं काम कर रहे हैं, तो वो ऑटो इम्यूनिटी के वजह से हो सकता है। अब जैसे मैंने ऑटो इम्यून डिजीज़ेस के बारे में बात करी है, आप लोगों को बताया है कि ऑटो इम्यून डिजीज़ेस का मतलब है कि आपकी बॉडी की जो इम्यूनिटी है वो आपके बॉडी के ही अगेंस्ट काम करने लगे। तो अगर ऐसा होता है, पैनक्रियाज में ऐसा हो रहा है और ऑटो इम्यूनिटी के कारण से जो इंसुलिन है आपका प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। तो ये है हमारा रीज़न type 1 diabetes का। जनरली ये यंग लोगों में पाया जाता है और जैसे मैंने बताया कि करीब 9 to 10% cases he type 1 diabetes के होते हैं। अब हम बात करते हैं type 2 diabetes. तो type 2 diabetes या एडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़, तो इसमें क्या होता है, इसमें आपके बॉडी में इंसुलिन रेसिस्टेंस हो रहा है, यानी कि इंसुलिन बॉडी कम रिएक्ट कर रहा है, इंसुलिन जो बॉडी में बन रहा है और इंसुलिन कम भी बन रहा है, तो दोनों कंडीशन हो रही है और वो एडल्ट एज में यह हो जाता है। और इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं? इसका सबसे प्रमुख कारण है आपका लाइफस्टाइल, आपका खाना पीना, आपका रहन सहन, आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, खाने में आप लोग रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ले रहे हैं, फैट ज़्यादा ले रहे हैं, बाहर का खाना ज़्यादा खाना, प्रोसेस्ड फूड ज़्यादा खाना और साथ में एकदम कुछ एक्सरसाइज नहीं करना और हमेशा बैठे बैठे काम करना और फील्ड जॉब या फील्ड वर्क नहीं करना, किसी तरह का जॉगिंग वगैरह रेगुलर बेसिस पे नहीं करना और स्ट्रेस यानी कि तनाव, तो हर तरह का तनाव, एंग्जाइटी, तो इन सब कारणों से भी जो type 2 diabetes है वो हो सकता है। जो हमारा gestational diabetes है यानी कि प्रेगनेंसी के टाइम जो डायबिटीज़ हो जाता है, क्योंकि बॉडी की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है उस टाइम पे बढ़ जाती है और कई बारी उस केस में भी हम देखते हैं कुछ प्रेग्नेंट फीमेल्स को डायबिटीज़ हो जाता है, जिसे हम gestational diabetes कहते हैं। अब जो टाइप 1 और type 2 diabeties है, इनके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं? तो सिम्टम्स में जैसे मैंने बताया कि शुगर की मात्रा जो आपकी बॉडी में है बढ़ी हुई है, पर उससे आपको एनर्जी नहीं मिल रही है, तो एनर्जी नहीं मिल रही है तो आपको थकावट का महसूस होना, तो यानी कि fatigue, वीकनेस रहना, साथ में बहुत ज़्यादा पानी की प्यास लगना, यूरिनेशन बार बार जाना, आपको टॉयलेट के लिए बार बार जाना और स्पेशली रात को ऐसा ज़्यादा होता है, भूख ज़्यादा लगना, वज़न का घटना और कई बारी टिंगलिंग जैसी सेंसेशन यानी चींटियां चल रही हो इस तरह का सेंसेशन होना या पैरों में हथेलियों में जलन का महसूस होना, तो ये सब कुछ सिम्टम्स हैं जो कि हम देखते हैं टाइप 1 और type 2 diabetes दोनों में ही पाया जाता है। तो अगर डायबिटीज़ है तो हमें किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहली चीज़ है कि आपको अपने वज़न का ज़रूर आपको ध्यान रखना चाहिए। वज़न आपका नहीं बढ़ना चाहिए, ओबेसिटी नहीं होनी चाहिए और अगर आप ओबीज़ हैं और फैमिली हिस्ट्री भी है डायबिटीज़ की, आपके पेरेंट्स को डायबिटीज़ है, तो उस केस में और ज़्यादा ज़रूरी है कि आप एक एक्टिव लाइफस्टाइल आप अपना रखिए, खाने पीने पे ध्यान दें, प्रॉपरली एक्सरसाइज करें और स्ट्रेस, एंग्जाइटी इन सब चीज़ों से थोड़ा दूर रहे, मेडिटेशन करें, क्योंकि अगर फैमिली में भी डायबिटीज़ की हिस्ट्री है तो डायबिटीज़ होने के चांसेस और आगे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब जो ऑलरेडी डायबिटिक्स हैं उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो देखिए, डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपका जो पूरा बॉडी है, यानी कि बॉडी में भी माइक्रो और मैक्रो वैस्कुलर चेंजेस आते हैं और जिस वजह से बाकी ऑर्गन्स भी बॉडी के इफ़ेक्ट होने लगते हैं। जैसे कि आंखों में इफ़ेक्ट होता है तो डायबिटिक रेटिनोपैथी, किडनीज इफ़ेक्ट हो जाती हैं, सूजन वगैरह आ जाए तो हो सकता है कि किडनीज इफ़ेक्ट हो रही हैं, डायबिटिक नेफ्रोपैथी, फिर अगर नर्व्स आपके इफ़ेक्ट हो रहे हैं डायबिटिक न्यूरोपैथी, कई बारी अल्सर्स वगैरह हो जाते हैं पैरों में जो हील नहीं होते हैं। तो ये सारे कॉम्प्लिकेशंस है जो डायबिटीज़ के साथ साथ अगर प्रोलॉन्ग्ड केस है डायबिटीज़ का तो हो सकता है। तो इसलिए जो डायबिटिक्स हैं उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, एक तो जो उनका ब्लड शुगर है वो मेंटेन रहे, और दूसरी चीज़ अगर कुछ भी आपको सिम्टम्स दिखते हैं, जैसे आंखों की मैंने बात करी, अगर आपको लगता है कि कम दिखाई दे रहा है, विजन कम हो रहा है, ब्लरी दिख रहा है, साफ नहीं दिखाई दे रहा है, तो आंखों की जांच कराना। अगर सूजन वगैरह आ रही है, पैरों में स्वेलिंग आ रही है, एडिमा हो रहा है, तो किडनीज़ की जांच कराना। तो ऐसे ही जो बाकी बॉडी के आपके इफ़ेक्ट ना हो, ऑर्गन्स इफ़ेक्ट ना हो, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप एक वॉचफुल रहें और केयरफुल रहें बाकी सिम्टम्स के भी बारे में। रेगुलरली अपनी जांच कराना और ब्लड शुगर अपना टेस्ट करना, तो ये सब चीज़ें भी ज़रूरी हैं। तो अब बात करते हैं क्या homeopathy आपको मदद कर सकती है। तो देखिए, अगर आप क्रॉनिक केस है आपका डायबिटीज़ का और आप काफ़ी साल से दवाइयाँ ले रहे हैं, कन्वेंशनल मेडिसिन आप ले रहे हैं, तो आपको एकदम भी एडवाइसेबल नहीं है कि आप उन दवाइयों को छोड़ें। बाकी homeopathy में दवाइयाँ हैं जो डायबिटीज़ के कारण जो आपको तकलीफ़ें या कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं उससे कैसे आप बेटर डील कर सकते हैं, तो इसके लिए homeopathy में दवाइयाँ हैं। मैं कोशिश करूँगी कि हर एक जो भी कॉम्प्लिकेशंस डायबिटीज़ के साथ साथ हो जाता है, जैसे मैंने बताया रेटिनोपैथी है, नेफ्रोपैथी है, न्यूरोपैथी है, तो मैं सभी में एक एक आप लोगों को ज़रूर वीडियो बना के और डिटेल्स में सब बारे में बात करेंगे। तो अब homeopathy में कुछ दवाइयों के बारे में बात करते हैं। तो homeopathy में कुछ मदर टिंचर्स हैं जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है, जैसे साइजीजियम जम्बोलेनम है और ये जामुन से बनता है और काफ़ी इफ़ेक्टिव रहता है ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में। फिर एब्रोमा ऑगस्टा है, Abroma augusta mother tincture, Cephalandra mother tincture, तो ये भी आपको जैसे मसल वेस्टिंग हो जाती है, आपके सिम्टम्स क्या क्या हो रहे हैं उस पर ये डिपेंड करता है कि आपको कौन सी दवाई देनी है। कई बारी वीकनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उस केस में फॉस्फोरस या फॉस्फोरिक एसिड कुछ दवाइयाँ हैं जो आपको दिया जा सकता है। बट मेरा सब लोगों से एडवाइस है कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको कभी भी सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना, प्रॉपरली आपको ज़रूर अपना जांच कराना है और उस हिसाब से अपना ब्लड शुगर और जितनी भी आपके बाकी ऑर्गन्स हैं उनका भी आपको कोई भी सिम्टम्स आपको दिखता है कि जो डिफरेंट है तो उसको ज़रूर आपको इन्वेस्टिगेशन करवाना है, फिजिशियन के पास जाना है, डॉक्टर के पास जाना है और ध्यान रखना है। देखिए, डायबिटीज़ के कारण से जो डायबिटिक रेटिनोपैथी है यानी ब्लाइंडनेस भी हो जाता है और जो कि प्रिवेंटेबल है, हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं अगर सही टाइम पे उसको जांच किया जाए और प्रिकॉशंस लिया जाए। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज जो मैंने इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर किया डायबिटीज़ के बारे में, आप लोगों ने इसको पसंद किया है। इसको ज़रूर लाइक करिए, इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली, सब लोगों के साथ, ताकि सब इस वीडियो का बेनिफिट उठा सके। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.